बच्चों, हम चट्टानों का अध्ययन कर रहे थे। चट्टानों के अध्ययन में हमने जो है चट्टानों के प्रकार को समझा, चट्टान चक्र को समझा और आग्नेय चट्टानों का विस्तृत विवरण समझा। आग्नेय चट्टानें, आग्नेय चट्टानों की विशेषताएँ, आग्नेय चट्टानों के प्रकार और आग्नेय चट्टानों की स्थलाकृतियों के बारे में जाना। आइए आज हम अवसादी चट्टानों का अध्ययन करते हैं। अवसादी चट्टानें। अवसाद। अवसाद होता है धरातल के ऊपरी सतह पर चट्टानों का असंगठित रूप। यह असंगठित रूप विभिन्न प्रकार के बहिर्जात शक्तियों के कारण चट्टानें हैं, उनमें टूटन फूटन की क्रिया होती है और इन बहिर्जात शक्तियों को सम्मिलित रूप से अन्नाच्छादन की क्रिया कहते हैं। अन्नाच्छादन की क्रिया होती है, उसमें अपक्षय और अपरदन दोनों प्रकार के कारकों को सम्मिलित किया जाता है। अपक्षय चट्टानों को तोड़ने फोड़ने का काम करता है, वहीं अपरदन है अपने विभिन्न कारकों के माध्यम से उस टूटे फूटे अवसादी, उस टूटे फूटे रूप को अपने साथ परिवहित करके और जहाँ कहीं भी नीचे भाग होते हैं उन नीचे भागों में उसको निक्षेपित किया करता जाता है। तो इस रूप में टूटना फूटना और उसको परिवहित करके निक्षेपित करने का काम अन्नाच्छादन का है और इसी अन्नाच्छादन को बहिर्जात शक्तियाँ कहते हैं और इन बहिर्जात शक्तियों का सबसे प्रमुख काम अवसादी चट्टानों का निर्माण करना है, अवसाद का निर्माण करना है। चाहे किसी भी प्रकार के चट्टान हो, स्वयं अवसादी चट्टान हो या फिर आग्नेय चट्टान हो या कायांतरित चट्टान हो, इन सभी प्रकार की चट्टानों के ऊपर बहिर्जात शक्तियाँ क्रियाशील होती है, यानी अपक्षय और अपरदन की क्रिया क्रियाशील होती है, जिसके माध्यम से चट्टानों में टूट फूट की क्रिया के माध्यम से अवसाद का निर्माण होता है। और यही अवसाद धीरे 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 जब नीचे बैठ के जमता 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 जाता है, यानी इसके ऊपर परत दर परत आवरण आता जाता है अवसाद का, तो नीचे वाला जो अवसाद होता है उसमें कण है कठोर होकर जुड़कर और अवसादी चट्टानों का रूप धारण कर लेते हैं। और फिर निरंतर अगर ये क्रिया जारी रहती है, ऊपर दबाव बढ़ता रहता है, तो ताप, दाब और दबाव के कारण है ये कायांतरित शैलों में और फिर और ज़्यादा गहराई पर जाकर ये आग्नेय शैलों के चक्कर में पुनः शामिल हो जाती है। तो यहाँ पर अवसादी चट्टानें सेडिमेंट्री rocks हैं। इसमें सेडिमेंट सेडिमेंट्री का अर्थ होता है सेडिमेंटम, जो लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है नीचे बैठना, सिटिंग डाउन यानी नीचे बैठना। और जो नीचे गर्तनुमा भाग होते हैं उसमें विभिन्न प्रकार के अपरदन के कारकों के माध्यम से निक्षेपण करना ही अवसाद का नीचे बैठना कहलाता है। तो इन्हें परतदार या तलछटीय शैल भी कहा जाता है। चूँकि परत दर परत इसमें जो है अवसाद का जमाव होता जाता है। तो परत दर परत जमाव के कारण जो तलछट है उसका निक्षेप होता है, तो इसे तलछटीय शैल भी कहा जाता है। वस्तुतः मौलिक चट्टानों से प्राप्त अवसाद जब अपरदन के कारकों के द्वारा क्षेत्र विशेष में परत दर परत जमा होते हैं तो अवसादी शैलों का निर्माण करते हैं। यानी अपरदन के विभिन्न प्रकार के कारक जो जलवायु के अनुसार, जो क्षेत्र के अनुसार, वातावरणीय दशाओं के अनुसार क्रियाशील होते हैं, वो अलग-अलग गति, अलग-अलग दर से चट्टानों का कटाव करते हैं, मूल चट्टानों का कटाव करते हैं। और मूल चट्टानों के कटाव से जो अवसाद तैयार होता है उसी अवसाद से ही अवसादी शैलें या परतदार शैलें वो बनती है। तो परतदार स्थिति के कारण परतदार शैल कहा जाता है। इसमें सिलिका, कैल्साइट तथा लोह यौगिक परतदार चट्टानों के संयोजक तत्व विद्यमान रहते हैं। अब इन चट्टानों की क्या विशेषताएं होती है? पहली बात तो ये ध्यान देने योग्य है कि धरातल की ऊपरी सतह पर सर्वाधिक विस्तृत रूप में, मूल रूप से पिचहत्तर प्रतिशत भाग में लगभग जो फैली चट्टान है वो अवसादी चट्टान ही है। तो अवसादी चट्टान धरातल की ऊपरी सतह पर ज़्यादा विस्तृत है, जबकि आग्नेय प्रकार की चट्टानें हैं वो पृथ्वी की ऊपरी सतह के अलावा संपूर्ण पृथ्वी का जो स्वरूप है वो आग्नेय चट्टानों के माध्यम से ही निर्मित है। अब इसकी जो विशेषताएं हैं उसको अपन समझते हैं। अवसादी चट्टानों में पहली बात ये परतदार होती है, परतदार होती है, इसमें क्षैतिज रूप से संस्तर पाए जाते हैं, क्योंकि परत दर परत है जो इसका निक्षेपण होता है। जैसे बाढ़ आती है, बाढ़ से मिट्टी का जो निक्षेपण होता है, जैसे आप जानते हो बच्चों, आपने बांगड़ और खादर के बारे में पढ़ा होगा, सुना होगा, नदी के किनारे वाले पेटे हैं जिसमें नवीन मैदान पुराने मैदान बनते हैं। तो जब कभी भी उस नदी में वर्षा जल की अधिकता होती है तो जल की मात्रा अधिक होने के कारण बड़े पैमाने पर मिट्टी है वो उस क्षेत्र पर फैला दी जाती है और फिर है जो वो वर्षा काल चला जाता है, उसके बाद उसके ऊपर मान लो वनस्पति उगती है, धीरे धीरे विभिन्न प्रकार के जीवाश्म है, जीव है, उनका अस्तित्व बनता है। और फिर जब भी वापस है जो वर्षा काल आता है, पानी की मात्रा बढ़ती है और उसके साथ में जल के साथ में लाया गया अवसाद होता है वो पुराने उस भाग के ऊपर नवीन परत के रूप में फिर जमा हो जाता है। तो जो वनस्पति है वो नीचे ढक जाती है, जो भी जीवीय रूप होते हैं वो नीचे ढक जाते हैं, जो जीवाश्म बनते हैं, और इस तरह से वो नवीन परत है वो पुरानी वाली परत के ऊपर फिर जमा हो जाती है। तो इस तरह से निरंतर परत दर परत नीचे भागों में जो जमा होता जाता है, जिससे जो सेलें बनती है वो परतदार सेलें होती है। तो ये परतदार होती है, इसमें क्षैतिज रूप से संस्तर पाए जाते हैं, यानी स्तर पाए जाते हैं, परतें स्पष्ट देखी जा सकती है। दूसरा, इसमें जीवावशेष पाए जाते हैं, जीवों के अवशेष पाए जाते हैं। हमने आग्नेय चट्टानें पढ़ी थी, आग्नेय चट्टानों में किसी प्रकार के जीवावशेष नहीं होते हैं, क्योंकि आग्नेय चट्टानों का जो निर्माण है वो ज्वालामुखी से निसृत लावा या मैग्मा जिसको अपन कहते हैं उसके कारण होता है। तो लावे के कारण जो निर्माण होता है आग्नेय चट्टानों का, तो लावा स्वतः ही बहुत अधिक तापमान वाला होता है, तो अधिक तापमान के कारण उसमें किसी भी प्रकार के जीवावशेष नहीं पाए जाते, जबकि परतदार चट्टानें हैं इसमें जीवावशेष अधिक पाए जाते हैं। हम जितना भी खनिज तेल, खनिज सेल तेल, ये कोयला, पेट्रोल, ये सभी जो प्राप्त करते हैं, ये सभी के सभी अवसादी सेलों से ही प्राप्त किया जाता है, परतदार चट्टानों से प्राप्त किया जाता है, क्योंकि इसमें संस्तर पाए जाते हैं और इस वनस्पति के संस्तरों का ही विभिन्न प्रकार के रूपों में खनिज ईंधन के रूप में निर्माण होता है। तीसरा पॉइंट, प्राय मुलायम संधियों का विकास, इसमें मुलायम होती है, इसमें संधियों का विकास आसानी से हो जाता है, अपरदन का प्रभाव शीघ्र होता है, परंतु ये कड़ी भी हो सकती हैं, जैसे बलुआ पत्थर। देखिए ये मुलायम तो होती ही है, सबसे मुलायम परत अगर चट्टानों के तीन स्वरूपों में आग्नेय, कायांतरित और अवसादी, इन तीनों ही रूपों में सबसे अगर मुलायम होगी तो अवसादी या परतदार चट्टानें ही होती है, क्योंकि ये अधिक कठोर संगठित नहीं होती है। जबकि सर्वाधिक कठोर की बात करें तो आग्नेय चट्टान होती है, जिसका निर्माण लोह तत्वों वाली चट्टानों से हुआ है और इसमें फेल्सपार सिलिका की मात्रा, सिलिकॉन की मात्रा अधिकता होती है, इसलिए ये कम मुलायम, मुलायम होती है और ये शीघ्र अपरदित होने वाली चट्टान भी होती है। चौथा पॉइंट, इसमें रवों का विकास नहीं होता। रवे लावे के कारण होते हैं, जो लावा होता है उसमें रवे और दाने पड़ते हैं, इसलिए उसके रवेदार चट्टान कहते हैं। जबकि अवसादी चट्टानों में रवे नहीं होते, अवसादी चट्टानों में संस्तर पाए जाते हैं, परतें पाई जाती है, लेयर्स होती है, तो इनमें रवों का अभाव होता है। साथ ही धात्विक खनिजों की कमी होती है, इसमें धातुओं की कमी होगी स्वतः ही जाहिर है, क्योंकि आग्नेय चट्टान में धरातल से निकलने वाले विभिन्न प्रकार के धात्विक खनिज जिसमें फेरोमैग्नीशियम के साथ विभिन्न प्रकार के तत्व है वो अधिक होते हैं। पृथ्वी के गर्भ आंतरिक भाग से जो लावा निकलता है उसमें धात्विक अंश अधिक होता है, जबकि ऊपरी सतह पर विभिन्न प्रकार की चट्टानों का विखंडन होने के बाद में उनका परिवहन होकर अवसाद के रूप में जमाव होने के बाद में जो मृदा बन, जो चट्टान बनती है वो अवसाद या परतदार चट्टान होती है, तो उसमें धात्विक अंश कम होता है, सिलिकन, सिलिका की मात्रा अधिक पाई जाती है। तो अधात्विक खनिजों के साथ साथ खनिज तेल, कोयला और प्राकृतिक गैसों की उपस्थिति होती है। तो इसमें जो प्राकृतिक गैस है, खनिज तेल है, वो अधिक पाए जाते हैं, उनकी अधिकता होती है। क्योंकि जितने भी जो हम खनिज तत्व प्राप्त करते हैं, खनिज तत्व, खनिज तत्वों के साथ में खनिज ईंधन, वो खनिज ईंधन है वो अवसादी शैलों से ही प्राप्त किया जाता है, क्योंकि जो वनस्पति इन परतों के रूप में दब जाती है और बहुत ही लंबे समय अंतराल के बाद में धीरे धीरे वो अपना स्वरूप परिवर्तित करके और कोयले में बदलती है, और कोयले से बाद में है जो सेल तेल के रूप में धीरे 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 बदल कर परतों के मध्य संचित रहती है, जिसे मानव है वो पुनः प्राप्त कर लेता है।
छठा पॉइंट देखिए, असंगठित अवस्था में मिलती है ये। संगठित अवस्था में तो आग्नेय चट्टानें पाई जाती है, ये चट्टानें हैं ये असंगठित अवस्था में मिलती है। असंगठित का हमारा मतलब है यहाँ पर क्षैतिज रूप में परत दर परत इसमें संस्तर पाए जाते हैं, लेयर्स पाई जाती है। इनकी संरचना जितने भी जो नवीन वलित पर्वतीय भाग हैं, ये सारे नवीन वलित वलित पर्वतीय भाग होते हैं, ये अवसादी परतदार चट्टानों से ही निर्मित होते हैं, क्योंकि अवसादी और परत चट, परतदार चट्टानों से धरातल के ऊपरी भागों में जितने भी उत्थित भाग है उन अधिकांश उत्थित भागों का निर्माण हुआ है। हमने पढ़ा था पिछली क्लास में, पिछली कक्षाओं में कि जो एक संपीड़न बल होता है, संपीड़न मूलक बल होता है, क्योंकि धरातल के ऊपर जितने भी बड़े महाद्वीपीय पिंड है वो बड़े महाद्वीपीय पिंड प्लेटों के रूप में है। वो उन बड़े दृढ़ पिंडों को प्लेट्स कहते हैं और उन प्लेटों में जब खिसकाव होता है तो जब आमने सामने दो प्लेटें खिसकती है, दो दृढ़ पिंड खिसकते हैं, तो उसके बीच में जितना भी जो अवसाद होता है वो अवसाद वलित हो जाता है, लहरदार रूप में हो जाता है। तो जो क्षैतिज रूप में परतें होती है वो परतें परस्पर दोनों प्लेटों के संपीड़न के कारण बीच का जो अवसाद है वो लहर के रूप में बदल जाता है। तो इस तरह से जो पर्वत वर्तमान में जितने भी जो नवीन पर्वत है उन नवीन पर्वतों को वलित पर्वत कहा जाता है, क्योंकि वो अवसाद और परतदार चट्टानों के इस तरह से लहरनुमा आकृति में बनने से हुए हैं। तो इस रूप में चाहे हिमालय हो, आल्प्स हो, रॉकीज एंडीज हो और विश्व में जहाँ कहीं भी क्षैतिज रूप में फैले पर्वतीय भाग है उन क्षैतिज रूप में फैले पर्वतीय भागों का निर्माण है इसी तरह से वलित पर्वतों के रूप में हुआ है। तो ये जो है असंगठित अवस्था में होते हैं, ये पढ़ते हैं असंगठित अवस्था में, इसमें लेयर्स पाई जाती है। ये लेयर्स है वो क्षैतिज, तिरछी और परस्पर लंब, बिल्कुल क्षैतिज, ये अलग अलग इसकी जो दशाएँ हैं संपीड़न के आधार पर इस रूप में पाई जाती हैं, लेकिन ये सबसे मुलायम चट्टानें होती है जिसमें संस्तर या लेयर्स पाए जाते हैं। फिर अगला पॉइंट है दबाव की प्रक्रिया होने पर वलन विकसित हो जाते हैं। यही बात मैं आपको अभी बता रहा था। दबाव की प्रक्रिया, जब प्लेटें होती है यानी दृढ़ पिंड महाद्वीपीय पिंड होते हैं, यानी पृथ्वी का बाहरी जो खोल है, बाहरी आकृति है, वो बहुत सारी छः बड़ी और बीस छोटी प्लेटों से मिलकर बना हुआ है। ये जो पिंड है इन पिंडों में जो है परस्पर गति होती है, क्योंकि पृथ्वी जिस गति से घूमती है उस गति से ये बाहरी प्लेटें हैं ये नहीं घूम पाती, और जब बाहरी प्लेटें नहीं घूमती है तो उसमें खिसकाव होता है। इस खिसकाव के कई अलग-अलग कारक है वो जिम्मेदार होते हैं, और इन कारकों के माध्यम से है जब खिसकाव होता है तो उनके मध्य जितना भी जो अवसाद होता है, ये अवसाद है ये वलन में परतदार चट्टानें होती है वो वलन में बदल जाती है, और ये वलन में बदली हुई चट्टानें ही वलित पर्वतों का निर्माण करती है, और इन वलित पर्वतों पर सदैव ज्वालामुखियों का उद्भव पाया जाता है, सिर्फ हिमालय को छोड़कर, क्योंकि हिमालय के नीचे ज्वालामुखी के लिए जो मैग्मा भंडार होता है उसकी उपस्थिति नहीं है।
तो इस रूप में इसमें दबाव की प्रक्रिया होने पर वलन विकसित हो जाते हैं। फिर इसमें आसानी से भ्रंश या दरार विकसित हो जाती है, चूँकि ये मुलायम होती है, संपीड़न के कारण वलन पड़ते हैं तो तनाव मूलक बल के कारण जब ये प्लेटें एक दूसरे से अलग विपरीत दिशा में जब गति करती हैं तो इसके बीच में तनाव पैदा होता है और इन दोनों प्लेटों के बीच में तनाव के कारण इसमें जो है भ्रंश है, दरारें हैं, ये विकसित हो जाती है। चूँकि मुलायम होती है इसलिए भ्रंश और दरारें बनना आसान होता है। तो इसमें वलन पड़ते हैं संपीड़न बल के कारण, दबाव के कारण, परस्पर एक दूसरे के सामने दबाव के कारण, वहीं एक दूसरे से दूर होने, प्लेटों के दूर होने के कारण जो तनाव बढ़ता है उस तनाव के कारण भ्रंश और दरारें भी विकसित हो जाती है। और नौवां पॉइंट है इसकी विशेषताओं में कि इसमें जोड़ पाए जाते हैं, इसमें जोड़्स होते हैं, लेयर्स होती हैं। जाहिर सी बात है परत दर परत इसका निर्माण होता है, तो एक परत के बाद में वनस्पति का आवरण आ जाता है या दूसरे मुलायम पदार्थों का जमा हो जाता है और फिर दूसरी परत का विस्तार होता है। तो पहली और दूसरी परत के बीच में एक ये संक्रमण के रूप में जो वनस्पति की पतली परत आ जाती है या मुलायम तत्वों की पतली परत आती है तो जो ऊपरी और नीची परत, परत को अलग करती है। तो इस अलग करने के कारण इसमें जोड़ है, संधियाँ है, उसका निर्माण हो जाता है। तो इस रूप में इसकी जो विशेषताएं हैं, इन विशेषताओं के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि मुलायम प्रकृति की होती है, धरातल की ऊपरी सतह पर निरंतर अवसाद के नीचे भागों में जमाव होने के कारण बनती है, इसमें लहरें पाई जाती हैं, लहरें का मतलब इसमें परतें पाई जाती हैं और ये प्रकृतिवश काफ़ी मुलायम होती है, इसमें क्षैतिज संस्तर होते हैं, जीवावशेष पाए जाते हैं और इसमें वलन और भ्रंशन की क्रिया होती है, जोड़ पाए जाते हैं। और साथ ही जितने भी प्रकार के खनिज तेल है, कोयला है, प्राकृतिक गैस है, ये ईंधन के खनिज है, ये ईंधन रूपी खनिज है, ये केवल और केवल इन अवसादी और परतदार चट्टानों में पाए जाते हैं। तो इसके आगे अपन कल पढ़ेंगे, लेकिन इसको आप नोट्स के रूप में लिखते जाएं, इसको पढ़ते जाएं, ये काम की चीज़ है। आपके एग्जाम के समय ये छोटे-छोटे पॉइंट है, आपको बहुत हेल्प करेंगे।